साथियों नमस्कार, teachers academy से मैं हूं डॉक्टर अम्बरीश शुक्ल। बीपीएससी टीयर थ्री की परीक्षाएं आयोजित हो चुकी हैं जूनियर के लिए। साथियों जूनियर में किसकी क्या cut off रह सकती है, इसका एक प्रेडिक्शन, एक अनुमान आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं। फाइनल cut off का अनुमान एक दो दिन के बाद मैं आपको दूंगा, क्योंकि अभी सभी लोगों ने अपना पेपर चेक करके अपना रिस्पॉन्स हमें नहीं भेजा है, तो अभी कुछ और रिस्पॉन्स मिल जाएंगे, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा निश्चित तौर पर। अभी के लिए cut off क्या हो सकती है उस पर एक प्रेडिक्शन है, यहां पर एक अनुमान है। तो सबसे पहले अनुमान के पहले हम जान लेते हैं कि क्या स्थिति थी, कितने फॉर्म आए थे, कितने आवेदन हुए। देखिए कुल पदों की संख्या जो थी वो 1964 थी, 1964 कुल पदों की संख्या थी और इन पदों के सापेक्ष जो फॉर्म भरे गए थे वो 213940 ये आपके आवेदन आए थे। इन आवेदनों के सापेक्ष अगर एक सीट पर कुल फाइट देखें, एक सीट पर कितने लोगों ने आवेदन किया है, तो 10.89 यानी कि लगभग 11 स्टूडेंट की फाइट है एक सीट पर। तो ये कहीं भी मुकाबला आसान नहीं रहने वाला है, काफी कठिन रहने वाला है। और बीपीएससी का इस बार का पेपर पिछली बार की तुलना में थोड़ा सा कठिन बनाया गया है, थोड़ा सा कठिन बनाया गया है, यानी कि जो cut off रहेगी वो पिछली बार की तुलना में थोड़ी सी कम रह सकती है। ठीक है, इसके पहले आपको बता दूं कि बीपीएससी टीयर फोर के लिए फाउंडेशन बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं। बीपीएससी के पेपर वन के लिए और सभी विषयों के लिए TGT, PGT और जूनियर के लिए बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं। आप हमारे बैचेस ले सकते हैं व्हाट्सएप करके, हमारा नंबर है छियानवे अट्ठाईस पंचानवे बानवे सैंतीस पर। ये फाउंडेशन बैच है जो टीयर फोर के लिए है, जूनियर भी आपको इसमें मिलेगा, TGT PGT भी आपको मिलेगा। तो देर मत करिए, अगर आप पेपर वन भी लेना चाहते हैं तब भी व्हाट्सएप करके ले सकते हैं। तो चलिए cut off की तरफ चलते हैं जिसका आप बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। तो चलिए हम एक एक सब्जेक्ट की cut off को लेकर चर्चा करेंगे। यहां पर दरअसल मैंने सभी विषयों की cut off जो है वो लिख रखी है, कैटेगरी वाइज मैंने cut off लिख रखी है, बस आपको बताना बाकी रह जा रहा है। तो इधर मैंने कैटेगरी लिखा है, इधर विषय है, पहला विषय एसएसटी, दूसरा है आपका मैथ साइंस, तीसरा अंग्रेजी, उर्दू, संस्कृत और हिंदी। तो सबसे पहले मैं आपको cut off बता देता हूं हिंदी की, फिर उसके बाद अगले विषय की cut off पर चलेंगे। तो सबसे विषय पहला हमारा जो है वो साथियों है हिंदी। हिंदी की cut off की बात करें तो यूआर में जो cut off इस बार रह सकती है, यूआर मेल के लिए 80 से 85, यूआर फीमेल के लिए 72 से 80, ईडब्ल्यूएस मेल के लिए cut off रह सकती है 70 से 75, ईडब्ल्यूएस फीमेल के लिए 70 से 74, एससी मेल के लिए 68 से 72, एससी फीमेल के लिए 52 से 55, एसटी मेल के लिए 48 से 50, एसटी फीमेल के लिए 45 प्लस, ईबीसी मेल के लिए 70 प्लस, ठीक है, ईबीसी मेल के लिए 70 प्लस, ईबीसी फीमेल के लिए 68 प्लस, बीसी के लिए 75 प्लस और बीसी फीमेल के लिए ये जो बीसी मेल के लिए 75 प्लस और बीसी फीमेल के लिए 72 प्लस, ये कट ऑफ हिंदी में रह सकती है। ठीक है, तो हिंदी के कट ऑफ के बाद मैं अगले विषय पर चलूंगा। अगले विषय की क्या कट ऑफ रह सकती है, चलिए देखते हैं। इसके बाद जो दूसरा विषय है साथियों हमारा संस्कृत है। संस्कृत में देखते हैं तो संस्कृत में यूआर मेल के लिए 72 से 75, यूआर फीमेल के लिए 68 से 72, ईडब्ल्यूएस मेल के लिए 62 से 65, ईडब्ल्यूएस फीमेल के लिए 45 प्लस, एससी के लिए 40 प्लस और एससी फीमेल के लिए लगभग इतनी ही रहेगी। एसटी, एसटी के लिए भी लगभग 38 के करीब रहेगी। एसटी के लिए भी जो कट ऑफ रहेगी, अच्छा एसटी मेल के लिए बात कर लें तो एसटी मेल के लिए थोड़ा सा यहाँ मिस्टेक लिखने में हो गया है। एसटी मेल के लिए यहाँ पर 65 प्लस रह सकती है, एसटी फीमेल के लिए यहाँ पर 62 प्लस रह सकती है, ईबीसी मेल के लिए जो कट ऑफ रहेगी वो 40 प्लस रह सकती है। हाँ चलिए, अब इसके बाद बीसी मेल के लिए जो 50 प्लस रह सकती है और बीसी फीमेल के लिए जो कट ऑफ रह सकती है वो 35 प्लस रह सकती है आपके संस्कृत विषय में। ठीक है, चलिए बाकी विषयों में देखते हैं कि क्या कट ऑफ रह सकती है। तीसरा विषय हमारा है उर्दू। उर्दू में यूआर मेल में 85 प्लस, यूआर फीमेल में 75 प्लस, ईडब्ल्यूएस में 80 प्लस, ईडब्ल्यूएस फीमेल में 75 प्लस, एससी में 40 प्लस और एससी फीमेल में लगभग 40 प्लस रहेगी। एसटी में आपकी 40 प्लस रहेगी, एसटी फीमेल में लगभग आपकी 38 के करीब रहेगी। दो क्वेश्चन के आस पास रह सकता है। और ईबीसी मेल के लिए उर्दू में जो आपका रहेगा वो लगभग 38 ही रहेगा। ईबीसी फीमेल के लिए भी जो उर्दू में रहेगा, क्षमा करिएगा, ईबीसी मेल के लिए उर्दू में, ईबीसी मेल के लिए उर्दू में 60 रहेगा, ईबीसी फीमेल के लिए उर्दू में जो रहेगा वो आपका 58 प्लस रह सकता है। ठीक है, चलिए, तो इसके बाद हम तीसरे विषय की ओर चलेंगे। तीसरा विषय, तीसरा विषय हमारा साथियों है, तीसरा विषय है अंग्रेजी। अंग्रेजी की cut off क्या रहेगी तो देख लेते हैं। अंग्रेजी में 75 से 80 यूआर मेल, यूआर फीमेल 70 से 75, ईडब्ल्यूएस 70 से 75, ईडब्ल्यूएस फीमेल 62 से 68, एससी मेल 50 से 55, एससी फीमेल 37 प्लस, एसटी मेल 65 प्लस, एसटी फीमेल 40 से 42 तक रह सकती है। और ईबीसी, ईबीसी मेल जो रहेगी वो करीब आपके 70 प्लस रह सकती है और ईबीसी की जो फीमेल रहेगी वो 55 से 60 रह सकती है। बीसी मेल 75 प्लस और बीसी फीमेल 60 प्लस रह सकती है cut off. ठीक है, बाकी हमारे सब्जेक्ट के एक्सपर्ट आपको अलग से हर विषय की cut off बताएंगे। अब बात आती है मैथ और साइंस की, तो यूआर मेल के लिए 70 से 75, यूआर फीमेल 60 से 65, ईडब्ल्यूएस मेल 70 से 72, ईडब्ल्यूएस फीमेल 68 से 72, एससी मेल 50 से 60, एससी फीमेल 40 से 42, एसटी मेल 56 से 58, एसटी फीमेल 35 से 38, ईडब्ल्यूएस ईबीसी मेल 68 से 70, ईबीसी फीमेल 50 से 55, बीसी मेल 70 से 75 और बीसी फीमेल 56 से 60 ये रह सकती है आपकी मैथ और साइंस की। सबसे अंत में एसएसटी की cut off की बात करें तो एसएसटी की cut off थोड़ी सी हाई ही रहती है। यूआर मेल 80 से 85, यूआर फीमेल 69 से 75, ईडब्ल्यूएस 72 से 75, ईडब्ल्यूएस फीमेल 75 से 78, एससी मेल 65 से 68, एससी फीमेल 50 से 60, एसटी मेल 65 से 68, एसटी फीमेल 50 से 60, ईबीसी मेल 70 से 75 और ईबीसी फीमेल 65 से 70, बीसी मेल 75 से 80 और बीसी फीमेल 70 प्लस रह सकती है। तो ये एक अनुमानित cut off है। हो सकता है कि थोड़ा सा यहां बताने में मिस्टेक हो गई हो एक आध विषय में, क्योंकि सारे विषयों को एक साथ बताना थोड़ा सा कठिन होता है। वैसे पूरा मैंने सुचिता बरती है कि कोई गड़बड़ी इसमें ना आने पाए। इसके बाद भी अगर कोई कंफ्यूजन आपकी रह रही है तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। इसके अलावा सभी विषयों की cut off paper analysis के साथ दी जाएगी। तो जब विषय के विशेषज्ञ paper analysis के साथ हर विषय की cut off अलग-अलग देंगे तो और आप अच्छे से समझ सकते हैं कि cut off क्या जा सकती है। तो हर एक विषय का अलग-अलग एनालिसिस और cut off कल से जारी होगा, तो कल आप जरूर देखिएगा आप अपने cut off को। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, और जुड़िए टीयर 4 से। धन्यवाद।